Hello नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with SAS में। दोस्तों हम हाजिर हैं आप लोगों के लिए एक और शानदार एमसीक्यू क्लास के साथ, जो कि Fitter Turner Machinist वालों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और CITS entrance exam 2023 के लिए तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है, जो कि दोस्तों हम आप लोग को डेली सुबह सात, साढ़े सात से आठ बजे के बीच में आपको क्लास प्रोवाइड करते हैं। तो भैया जो लोग नए हैं अपने इस यूट्यूब चैनल से, प्लीज़ अपने इस यूट्यूब चैनल से जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि उनको इस चैनल के द्वारा CITS 2023 की फुल प्रिपरेशन कराई जा रही है। और रही बात दोस्तों CITS से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी तो उनको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड की जाती है। तो चलिए दोस्तों आज के सेशन की तरफ बढ़ते हैं। बढ़ने से पहले दोस्तों यही कहूँगा कि आप लोग आखिरी तक वीडियो को वॉच करिएगा और वीडियो को अगर देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर एक कमेंट और एक लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन हम देखते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है मोनल मेटल एक अलौह एलाय है जिसमें, मतलब कह रहा है मोनल मेटल एक अलौह एलाय है। तो पहले से यहाँ से ही एक क्वेश्चन बनता है, मोनल मोनल मेटल कैसा जो है तत्व है, तो कैसा है, अलौह एलाय है, अलौह एलाय है। एलाय मतलब मिश्रण, अलौह मतलब कि नॉन फेरस। तो दोस्तों इस जिसमें मतलब इसमें क्या क्या मिला होता है, साठ परसेंट कॉपर, अड़तीस परसेंट निकिल, दो परसेंट मैग्नीज, या साठ परसेंट निकिल, अड़तीस परसेंट कॉपर, दो परसेंट एल्युमिनियम व मैग्नीज, चालीस परसेंट निकिल, चालीस परसेंट कॉपर, बीस परसेंट एल्युमिनियम, पचास परसेंट कॉपर, चालीस परसेंट निकिल व दस परसेंट जिंक। तो दोस्तों अगर बात करें मोनल मेटल में जो मिला होता है वो मिला होता है आपका साठ परसेंट निकिल, तीस परसेंट कॉपर और दो परसेंट एल्युमिनियम व मैग्नीज। तो आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। राइट आंसर क्या होगा, बी होगा। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कि कैडमियम बेस व्हाइट मेटल में होते हैं। तो बताना है आपको कैडमियम जो बेस का व्हाइट मेटल होता है उसमें क्या क्या मिला होता है, कितने परसेंट एलिमेंट मिले होते हैं, कौन कौन से। तो पहला है पंचानवे परसेंट कॉपर, पाँच परसेंट सिल्वर, नब्बे परसेंट कॉपर, दस परसेंट सिल्वर, पंचानवे परसेंट कैडमियम, पाँच परसेंट सिल्वर। तो जो कैडमियम बेस वाइट मेटल होता है उसमें जो है पंचानवे परसेंट कैडमियम और पाँच परसेंट सिल्वर मिला होता है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, राइट आंसर सी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कैडमियम बेस वाइट मेटल का प्रयोग, तो जो कैडमियम बेस वाइट मेटल का प्रयोग होता है वो कहाँ किया जाता है, ऑटोमोबाइल में प्रयोग होने वाले बियरिंग बनाने के लिए, मशीन टूल्स में प्रयोग होने वाले बियरिंग बनाने के लिए, सॉलिड बियरिंग बनाने के लिए। आगे आगे एक ऑप्शन है जिसमें दिख रहा है नन ऑफ these. तो दोस्तों बात करें कैडमियम बेस वाइट मेटल का जो उपयोग करते हैं ऑटोमोबाइल में प्रयोग होने वाले बियरिंग बनाने के लिए किया जाता है। कहाँ किया जाता है कैडमी, कैडमियम बेस वाइट मेटल का, ऑटोमोबाइल में प्रयोग होने वाली बियरिंग बनाने के लिए। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि स्टीम टरबाइन ब्लेड बनाने के लिए निम्न में से किस धातु का प्रयोग किया जाता है। तो स्टीम टरबाइन ब्लेड बनाने के लिए किस धातु का उपयोग करते हैं, मोनल मेटल का, ब्रास का, कार का, कैब कैबिट मेटल का। तो दोस्तों स्टीम टरबाइन ब्लेड बनाने के लिए हम लोग मोनल मेटल का इस्तेमाल करते हैं। किसका, मोनल मेटल का। तो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन में देखते हैं दोस्तों, कह रहा है कि इलेक्ट्रिकल अप्लाइंस अप्लाइंसेस में रेजिस्टेंस वायरों की तरह निम्न में से किस धातु का प्रयोग किया जाता है? मतलब इलेक्ट्रिकल जो अप्लायंसेस होते हैं जहाँ पर इलेक्ट्रिकल वर्क किया जाता है वहाँ पर रेजिस्टेंस वायर की तरह किसका उपयोग करते हैं? ब्रास का, नाइक्रोम का, टिन का, माइल्ड स्टील का। तो दोस्तों इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस में रेजिस्टेंस के लिए जो वायर का उपयोग किया जाता है वो होता है आपका नाइक्रोम। क्या होता है? नाइक्रोम। आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हिंडालियम में कॉपर की लगभग मात्रा होती है। तो हिंडालियम क्या है? कॉपर का एक क्या है? कॉपर का एक एलॉय है या फिर अयस्क कह लीजिए। क्या है? कॉपर का एक अयस्क है दोस्तों। क्या है? अयस्क। तो इसमें जो है कॉपर की मात्रा कितनी होती है? दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट। तो हिंडालियम में जो कॉपर की मात्रा होती है दोस्तों वो होती है आपकी जो है पाँच परसेंट। आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में से किस धातु का प्रयोग सिक्के व आभूषण बनाने के लिए किया जाता है? तो सिक्के और आभूषण बनाने के लिए किसका उपयोग करते हैं? लेड का, कॉपर का, जिंक का, जर्मन सिल्वर का। तो दोस्तों सिक्के व आभूषण बनाने के लिए जिस धातु का उपयोग हम करते हैं उसे हम जनवर, जर्मन सिल्वर कहते हैं। आपका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से किस धातु का प्रयोग इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए किया जाता है? इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होती है दोस्तों? किसी धातु की परत पर, चादर या परत पर किसी अन्य धातु की परत चढ़ाना, मतलब किसी धातु की चादर पर या प्लेट पर अन्य धातु की परत चढ़ाना ही इलेक्ट्रोप्लेटिंग कहलाती है। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए किसका उपयोग करते हैं? निकिल का, टिन का, जिंक का, लेड का। तो बताना है आपको इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए किसका उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए आप बताइए आपका राइट आंसर क्या होगा इसके लिए दोस्तों? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका क्या होगा? निकिल होगा, टिन होगा, जिंक होगा, लेड होगा। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए हम जिस धातु का उपयोग करते हैं उसे निकिल कहते हैं। कौन सा दोस्त? दोस्तों निकिल। कौन सा राइट आंसर होगा? राइट आंसर ए निकिल। निकिल का उपयोग इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए किया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से किस धातु का प्रयोग लोहे के जाबों पर टिनिंग के लिए किया जाता है? तो बताइए किसका उपयोग टिनिंग के लिए किया जाता है लोहे के जाबों पर? कॉपर का, टिन का, लेड का, क्रोमियम का। तो नाम से ही पता चल रहा है टिनिंग के लिए, तो टिनिंग के लिए किसका उपयोग करेंगे? टिन का। किसका? टिन का। आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन सी धातु विद्युत तथा ताप की अच्छी सुचालक है? तो इन धातुओं में से विद्युत तथा ताप की अच्छी सुचालक कौन सी है? कॉपर, सिल्वर, टिन, जिंक। तो बात करें दोस्तों विद्युत की, विद्युत की अच्छी सुचालक कौन सी है? सिल्वर। कौन सी हो जाएगी? सिल्वर। राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, क्योंकि जो इन तीन, इन, इन चारों में से सिल्वर जो है वो ताप और विद्युत की बहुत अच्छी सुचालक होती है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है कि स्टेनलेस स्टील में मुख्य मिश्रण तत्व। तो स्टेनलेस स्टील में जो, जो एलाइंग एलिमेंट होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? क्रोमियम अठारह परसेंट, निकिल आठ परसेंट, क्रोमियम चालीस परसेंट, निकिल दस परसेंट, क्रोमियम पाँच परसेंट, निकिल दो परसेंट, क्रोमियम दो परसेंट, निकिल बीस परसेंट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों?
आप लोग जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। आप लोग इसका राइट आंसर, इतना तो राइट आंसर आपको पता होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर दोस्तों हम ही आपको बताते हैं। आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर चुके होंगे, अगर किए होंगे तो ठीक है। चलो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा आपका जो है ए हो जाएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्रोमियम 18% और 8% निकिल होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इनवार स्टील में, इनवार स्टील में निकिल की मात्रा होती है। तो इनवार स्टील में निकिल की मात्रा कितनी होती है? 20%, 15%, 36%, 50%। तो दोस्तों इनवार स्टील में जो निकिल की मात्रा होती है वो होती है आपकी 36%। कौन कितनी होती है? 36%। आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है कि एंटीमनी का गलनांक होता है। तो जो एंटीमनी होती है उसका गलनांक क्या होता है दोस्तों? 634 डिग्री सेंटीग्रेड, 648 डिग्री सेंटीग्रेड, 327 डिग्री सेंटीग्रेड, 230 डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों जो एंटीमनी होता है उसका गलनांक होता है आपका 634 डिग्री सेंटीग्रेड। आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा जो है दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। आज का आखिरी और लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कह रहा है निम्न में से बैल मेटल किसका एलॉय है? बैल मेटल मतलब बेल मेटल कहते हैं इसको, बेल, या इसमें बैल भले लिखा है बेल मेटल किसका एलॉय है? कॉपर और जिंक का, लेड टिन जिंक का, जिंक और टिन का, कॉपर और टिन का। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में करेंगे। ये आपका रहा होमवर्क, और ज़रूर आपको इसका कमेंट करना है दोस्तों कमेंट बॉक्स में, और वीडियो कैसी लगी आपको वो भी बताना है। और अगर आपको कोई जानकारी चाहिए, कोई क्वेरीज हो, कोई बात आपके मन में डाउट हो CITS से रिलेटेड या अपने करियर से रिलेटेड, जरूर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम उसका रिप्लाई भी देंगे। और हो सकेगा तो अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो हम जरूर उस पर वीडियो भी प्रोवाइड करेंगे। तो दोस्तों इसका कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। राइट आंसर जिसका रहेगा मैं उसे हर्ट और थंब दूंगा, और अगर जिसका आंसर गलत भी होता है तो मैं उसको उसका राइट आंसर बताऊंगा। तो ठीक है दोस्तों, अब वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मिलेंगे कल की वीडियो में सेम टाइम पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।